ठीक है, ये इसको कहूँ कि मैनुपुलेशन से यदि करूँ ना, चुटकियों में हो सकता है। बताइए कैसे, ध्यान दीजिएगा। मैं इसमें क्या कर रहा हूं, इसमें मैं वन प्लस टेन स्क्वायर का ऐड कर रहा हूं और वही चीज मैं माइनस भी कर रहा हूं। इससे हुआ क्या, इसके साथ देखिए ये तो हो गया dx डायरेक्ट वन ही हो गया, माइनस इसके साथ लूंगा तो ऊपर वाला सेक स्क्वायर एक्स बन गया और नीचे वाला बन गया one plus tan x plus tan square x. इसको ये बात समझ में आ गई। क्या कर रहा हूं, one plus tan square x add किया और one plus tan square subtract भी कर दिया, तो वन प्लस टेन स्क्वायर के साथ लूंगा तो वन ही बचेगा डी एक्स, और one plus tan square x को उसको सेक स्क्वायर एक्स मान लिया। ये ये तो खत्म हो गया भाई, ये तो एक्स हो गया, माइनस यहां से गेम शुरू होता है इसका। इसमें आप क्या कीजिए, टेन एक्स को टी पकड़ लीजिए, ऊपर डी टी बैठा है और नीचे बताइए क्या बैठा है, t plus one by two का whole square plus root three by two का होल स्क्वायर। इसका फॉर्मूला अपने को पता है, ये x हो गया और minus tan inverse t plus आधा बाई ए होता है, वो हो जाएगा root three by two into one by a होता है ना, वन बाई ए होता है, तो वो हो जाएगा वन बाई ए करूंगा तो टू ऊपर जाएगा और रूट थ्री नीचे आएगा। सही जा रहा हूँ, ठीक है। टी की वैल्यू क्या थी, टेन एक्स ना, तो आंसर देख लेते हैं। एक्स माइनस टेन इनवर्स, अंदर में क्या आएगा, टी के जगह पे टेन एक्स है और टू का एलसीएम ले लेते हैं, तो two tan x plus one बट्टे में रूट थ्री है और यहाँ पे मल्टीप्लाई में क्या है, टू बाई रूट थ्री है। पूछा क्या है क्वेश्चन में भाई, अम, हम्म रूट ए की वैल्यू पूछा है, ए की वैल्यू थ्री हो गई, खत्म बात, ठीक है। ये इसकी वैल्यू पूछा है, रूट के अंदर जो वैल्यू है तो वो क्या है, थ्री है प्लस सी। तो इंटीग्रेशन आपका मेमोरी तो चेक करेगा ही कि आप फॉर्म यूज कर पा रहे हो, वो आपका ये भी चेक करेगा कि आपका कैलकुलेशन कितना तगड़ा है, क्योंकि आप देख रहे हो ना सारे को न्यूमेरिकल टाइप में बना सकता है। यहाँ पे कुछ भी गंदा आ रहा होगा उसकी वैल्यू, यदि अपना न्यूमेरिक थोड़ा भी कैलकुलेशन एरर हो तो देखिए थ्री के जगह कुछ और आ जाए।